यह मोटी महिला वाटर स्लाइड में खेलना चाहती थी, लेकिन वाटर स्लाइड केवल बच्चों के लिए था, जिस पर भारी भरकम लोगों को खेलने की इजासत नहीं थी. महिला का मानना था कि मेरा वजन इतना भी ज्यादा नहीं है कि यह water slide ही तूट जाए वहां खड़े सभी पर्यटक slide पर इतनी ज्यादा मोटी महिला को देखकर हैरान रह गये पर महिला को अपने उपर पूरा भरोसा था कि वो काफी ज्यादा हल्की है वो स्लाइड पर लेट जाती है और नीचे की और फिसलने लगती है महिला तेजी से नीचे आ रही थी जिस कारण पानी के छीटे दूर दूर तक उचल रहे थे वहां खड़े सभी परियटकों को लगा कि कुछ तो गड़बड है क्योंकि महिला की स्पीड कम होने की बजाए बढ़ते ही जा रही थी और सामने की दीवार को फाड़ कर महिला अंदर तक चली जाती है दूसरी तरफ छोटे बच्चों का स्विमिंग पूल था जहां पर वो सब खेल रहे थे तभी एक बच्ची चिलाते हुए आसमान की ओर देखती है उसे दिखाई पड़ता है कि आसमान से काली परचाई उसकी ओर आ रही है एक ही पल में वो मोटी महिला स्विमिंग पूल के अंदर गिर गई जिस वजह से सारा पानी उचल कर पूल से बाहर चला गया और एक छोटी बच्ची उस मोटी महिला से काफी ज्यादा डर गई थी